Hlo students, काफ़ी सारे Students के मन में ये डाउट चल रहे थे कि एग्जामिनेशन डेट अनाउंस कर दी, लेकिन एग्जामिनेशन कंडक्ट कैसे कराया जाएगा, कैसे सोशल डिस्टेंस को वहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर में मेंटेन किया जाएगा। तो इसके रिगार्डिंग NTA Director का एक यहाँ पे interview था, उन्होंने इसमें काफ़ी सारे क्वेश्चंस के आंसर दिए, साथ ही साथ अच्छी खबर भी Students के लिए। तो दोनों इन्फॉर्मेशन मैं आप लोगों के साथ इस वीडियो में Share करूंगा, तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए पूरा एंड तक एक बार ज़रूर देख लें। तो सबसे पहले उन्होंने कहा कि एनटीए इंश्योर करता है Students की सेफ्टी को, Students की सेफ्टी पूरी तरह से एनटीए इंश्योर करेगा, Students को कोई भी वहाँ पे प्रॉब्लम नहीं होगी। जितने भी नेसेसरी प्रिकॉशंस हैं वो सारे के सारे प्रिकॉशंस फॉलो किए जाएंगे। जैसे कि आपको डिफरेंट स्लॉट दिए जाएंगे एंट्री के लिए। जैसे पहले आपको केवल एक डेढ़ घंटे डेढ़ घंटे पहले का टाइम दिया जाता था, लेकिन अब एग्जामिनेशन जब होगा तो आपको एक डिफरेंट डिफरेंट स्लॉट्स दिए जाएंगे कि आप इतने के बीच में इतने Students अपने पर्टिकुलर एग्जामिनेशन सेंटर में जाएं, इसमें इतने Students एग्जामिनेशन सेंटर में जाएं। तो इस टाइप से डिफरेंट स्लॉट्स दिए जाएंगे ताकि आपको वहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर में बिठाया जाए। एग्जामिनेशन सेंटर का प्रॉपर प्रॉपर तरीके से सैनिटाइजेशन वहाँ पे किया जाएगा ताकि Students को कोई भी वहाँ पे हेल्थ रिगार्डिंग अब जो कोविड नाइन्टीन से कोई भी Students को वहाँ पे प्रॉब्लम ना आए EXAM के बाद, ना ही कोविड नाइन्टीन वहाँ पे स्प्रेड हो। उन्होंने कहा कि Students को अपने प्रिपरेशन फोकस करना चाहिए। डिफरेंट स्लॉट टाइम हम इसलिए कर रहे हैं ताकि जो क्राउड है एक साथ काफ़ी ज़्यादा क्राउड आपको एग्जामिनेशन सेंटर के आसपास ना दिखे। अलग अलग एग्जामिनेशन सेंटर, मान लीजिए एडजस्ट एडजेसेंट एग्जामिनेशन सेंटर है तो रोड पे भी इतना ज़्यादा क्राउड आपको वहाँ ना दिखे। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि जो थर्मल स्क्रीनिंग होगी Students की वो भी वहाँ पे कर ली जाएगी। उन्होंने कहा कि जो प्रॉपर social distancing वहाँ पे मेंटेन करेंगे, जो पेरेंट्स के साथ जो स्टूडेंट के साथ जो पेरेंट्स आते थे, सॉरी पेरेंट्स आते थे Students के साथ काफ़ी सारे, तो पेरेंट्स कम ही आएगा जब ज़रूरत पड़े Students के साथ आने की, या Students अकेला नहीं आ सकता या फिर काफ़ी दूर से आ रहे हैं तब आएँ, क्योंकि एक पर्टिकुलर एक चेक पॉइंट के बाद तो फिर पेरेंट वहाँ पे पास आउट नहीं हो पाएंगे। तो पहले ऐसा होता था कि एग्जामिनेशन सेंटर के मेन गेट तक आप लोग जा सकते थे पेरेंट्स, लेकिन अब शायद एक पर्टिकुलर कोई चेक पॉइंट बनाया जाएगा जिस चेक पॉइंट के बाद केवल Students जा पाएंगे, पेरेंट्स वहाँ से नहीं जा पाएंगे। तो ये कुछ इन्फॉर्मेशन है जो प्रिकॉशंस है एनटीए फॉलो कर रहा है, और यही मैंने आपको बताया था कि एनटीए ने अभी तक क्यों ऑफिशियली अनाउंसमेंट नहीं किया कि एग्जामिनेशन 26 जुलाई को है। वो सब प्रिकॉशंस पहले देख लेगा, सारी अपनी तैयारी पूरी कर लेगा, उसके बाद ही आपको एक ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो वहाँ पे दिया जाएगा। अब सेकंड न्यूज़ यहाँ पे ये है कि एग्जामिनेशन सेंटर्स चेंज कर सकते हैं आप लोग। आप लोग जो एग्जामिनेशन सेंटर्स हैं वो एग्जामिनेशन सेंटर्स यहाँ पे चेंज कर सकते हैं और इन एग्जामिनेशन सेंटर्स को आप अपने आसपास की जो सिटीज़ है वहाँ पे अपडेट कर सकते हैं। तो काफ़ी सारे स्टूडेंट जो यहाँ पे चेंज कर रहे हैं उनको वहाँ पे अपना पर्टिकुलर सिटी एग्जामिनेशन सेंटर दिख रहा है, लेकिन काफ़ी सारे स्टूडेंट जो हैं जिनको नहीं दिख रहा है और वो एग्जामिनेशन सेंटर इसलिए भी चेंज नहीं कर रहे हैं, क्या पता एनटीएस के रिगार्डिंग कुछ करे। तो उन्होंने कहा कि विद इन अ वीक जितने भी अपडेटेड एग्जामिनेशन सेंटर हैं या किसी, किसी नई सिटीज़ में हम लोगों ने एग्जामिनेशन सेंटर्स बनाए हैं जो आपके मान लीजिए घर के आसपास है, मान लीजिए आपके पर्टिकुलर बगल में जो एडजेसेंट सिटी थी वहाँ पे नहीं था एग्जामिनेशन सेंटर। अगर अब आएगा तो पूरी एक लिस्ट हम रिलीज़ कर देंगे स्टेट वाइज, जिसमें आपको new adjacent new examination centres यहाँ पे मिलेंगे और जो पुराने एग्जामिनेशन सेंटर थे उनके भी लिस्ट मिलेगी, तो आप उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे एग्जामिनेशन सेंटर्स को चेंज कर सकते हैं। इससे फ़ायदा ये होगा कि आपको ज़्यादा ट्रैवल करके नहीं जाना होगा। मान लीजिए अभी कोई Students एक प्लेस पर रहता है, उसके 200 किलोमीटर दूर उसकी जो सिटी थी वहाँ पे उसको एग्जामिनेशन सेंटर्स था, उसका नियरेस्ट एग्जामिनेशन सेंटर उसने वहाँ पर डाला हुआ था, तो उसको ट्रैवल करने में, वहाँ से वापस आने में, फिर एग्जामिनेशन पर्टिकुलर किसी सिटी में रहने में कहाँ रुकेगा, तो इससे वायरस का स्प्रेड होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा होते हैं, क्योंकि इतना ज़्यादा ट्रैवल आप लोग कर लेंगे, काफ़ी Students से काफ़ी लोगों से मिलेंगे। तो हो सकता है एग्जामिनेशन सेंटर कोई नई सिटीज़ यहाँ पे ऐड की गई हैं और वो आपकी नियरेस्ट सिटी मिले, तो आप चेंज ज़रूर करिएगा, एक बार देखिएगा अगर आपकी आपकी एग्जामिनेशन सिटीज़ जो आई हैं वो आपके अगर और पास में आपको वहाँ पे मिल जाए। तो ये कुछ अपडेट्स थी। उन्होंने एक इंटरव्यू करियर 360 में, उन्होंने कहा करियर 360 से जब उन्होंने उनका interview लिया तो ये सारी की सारी इन्फॉर्मेशन उन्होंने Share की। तो इसके रिगार्डिंग अगर कोई भी अपडेट आएगा तो अपडेट मैं आपको तुरंत दे दूंगा। इसके लिए आप लोग हमारे चैनल को Subscribe कर सकते हैं, बेल नोटिफिकेशन ऑन करें ताकि अपडेट का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। वीडियो पसंद आई तो Like करें, चैनल पर नए हैं Subscribe जरूर करिएगा। Thank you.